Hello everyone, good morning to all of you. Welcome to logicpathshala. Friends, morning हो गई है, चलिए स्टार्ट करते हैं आज के Daily current affairs का सेशन, जिसमें हम कवर करने वाले हैं इलेवेंथ और ट्वेल्थ फरवरी के इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चंस। Pdf आप लोग को अवेलेबल मिल जाएगा Telegram group से, लिंक आपको दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो फ्रेंड्स, आज के सेशन को शुरू करते हैं एक मोटिवेशन कोट से। Push yourself because no one else is going to do it for you. देखिए फ्रेंड्स, आपको खुद को ही पुश करना होगा, आपको खुद को ही अपने कंफर्ट जोन से बाहर लाकर हार्ड वर्क करने की कोशिश करनी है, क्योंकि कोई भी ऐसा आपके लिए नहीं कर सकता। It's your life, it's your decision. तो आपको अगर सक्सेस पाना है तो आपको खुद को बेहतर बनाना ही होगा। बात करते हैं आज के इंपॉर्टेंट डे से। तो international day of women and girls in science, ये दिन कब मनाते हैं? 11 फरवरी को ये दिन मनाया जाता है। ये दिन देखिए ऑब्जर्व किया था यूनाइटेड नेशंस ने, और इस दिन का मेन उद्देश्य क्या था? To promote full and equal access and participation of women in science, technology, engineering and mathematics field. Short में कहते हैं इसे स्टेम। तो ये जो science, technology, engineering, mathematics field है, उसमें वुमेंस का पार्टिसिपेशन भी इक्वल हो, फुल पार्टिसिपेशन को, इसी को प्रमोट करने के लिए ये दिन मनाया जाता है। इस बार, जो इस साल देखिए ये कौन सा है, ninth international day of women and girls in science assembly celebrate किया गया है। और इस बार इसकी थीम क्या रही? तो थीम इंपॉर्टेंट है, women and girls in science leadership a new era for sustainability. तो फ्रेंड्स ये इसकी थीम रही और इसकी सब थीम भी है थिंक साइंस थिंक पीस। तो ये रही थी 2024 की इस दिन की थीम। अब चलिए बात कर लेते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। तो पहला क्वेश्चन है friends, what is the rank of India in the US Green Building Council's annual list of top 10 countries and regions in the world for LEED? LEED का पूरा नाम है leadership in energy and environmental design certification. So बात करते हैं कि जो इसकी देखिए टॉप 10 कंट्रीज़ की जो एनुअल लिस्ट आई है उसमें इंडिया जो है वो कौन से स्थान पर है। तो इस लिस्ट में इंडिया जो है फ्रेंड्स वो है तीसरे स्थान पे। अब इंडिया तो तीसरे स्थान पे है, तो वन और सेकंड प्लेस की बात करें तो फर्स्ट प्लेस पे है चाइना और दूसरे प्लेस पे कौन सी कंट्री है? कनाडा। यूएस देखिए इस लिस्ट में इंक्लूड नहीं किया गया, जो कि बहुत बड़ी बात है। तो इसलिए इस पॉइंट को याद रखिएगा, ऐसा हो सकता है कि ये, अ, क्वेश्चन में से यूएस की रैंक ही पूछ ले, तो यूएस को इंक्लूड किया नहीं किया है। लीड जो है, LEED is a green building rating system है and the certification is a globally recognised symbol of sustainability, achievement and leadership. Full इसका ये है। तो ये एक ग्रीन बिल्डिंग रेटिंग सिस्टम है और एक सर्टिफिकेशन देता है ग्लोबली, अ, लेवल पे, जो कि अ, जो भी देखिए, अ, कंट्री अचीवमेंट हासिल करती है, जो भी सस्टेनेबिलिटी लीडरशिप है, उसी को ही रिकॉग्नाइज करता है, उसी का ही प्रतीक है ये रेटिंग सिस्टम जिसमें इंडिया को रैंक कौन सी मिली है, तो इंडिया इसमें है थर्ड स्थान पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the central government has launched a portal. Portal का नाम क्या है? सारथी। अब यहाँ क्वेश्चन में पूछा गया है कि जो सारथी है ना, इसका पूरा नाम क्या है? तो सारथी का पूरा नाम है sandbox for agricultural and rural security technology and insurance. और सेंट्रल गवर्नमेंट ने जो है इस पोर्टल को लॉन्च किया। अब इस पोर्टल के माध्यम से क्या होगा देखिए, तो इस पोर्टल के माध्यम से जो भी इंश्योरेंस कंपनी है वो फार्मर्स और जो भी रूरल पॉपुलेशन है यानी जो ग्रामीण आबादी है उस तक प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना सहित सरकार की जो भी देखिए सब्सिडाइज इंश्योरेंस प्रोडक्ट प्रोडक्ट्स हैं उन तक पहुंचने में मदद करता है। तो जो भी देखिए इंश्योरेंस पॉलिसी या कंपनीज हैं वो फार्मर्स तक पहुंचेंगी और इस योजना के माध्यम से जो भी देखिए सब्सिडाइज प्रोडक्ट हैं वो फार्मर्स को दिए जाएंगे, एक तरीके से उनकी मदद की जाएगी और इसी उद्देश्य से सारथी पोर्टल को गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है। Next question, in which year Pradhan Mantri Matsya Sampada Yojana was launched? अभी देखिए न्यूज़ में रही थी योजना, बात करेंगे उसके बारे में भी। पहली बात करते हैं कि इस योजना की शुरुआत किस वर्ष की गई थी। तो ये जो योजना है ये शुरू हुई थी आपकी 2020 में, 2020 में। अब न्यूज़ में क्यों रही? तो अभी यूनियन कैबिनेट ने प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के तहत 6 करोड़ रुपीस की सब स्कीम जो है इसको अप्रूवल दिया है। तो इसलिए ये योजना जो है काफ़ी न्यूज़ में रही थी। और ये जो सब स्कीम्स को शुरू करने का मेन उद्देश्य क्या था गवर्नमेंट का, तो इसका मेन उद्देश्य था कि कंट्री का जो बहुत बड़ा अनऑर्गेनाइज फिशरीज सेक्टर है उसको फॉर्मलाइज करना, उसको औपचारिक बनाना, इसी उद्देश्य के साथ में जो है गवर्नमेंट ने इसे अप्रूवल दिया है। बात करते हैं इस योजना के बारे में, तो देखिए इस योजना को प्रधानमंत्री जो ये मत्स्य संपदा योजना है ये लॉन्च हुई थी टेंथ ऑफ सितंबर 2020 को। इस स्कीम को लॉन्च करने का मेन उद्देश्य क्या था कि पाँच साल के लिए यानी 2020 से 25 तक की जो टाइम ऑफ पीरियड है उस पीरियड ऑफ टाइम में जो फिशरीज सेक्टर है यानी मत्स्य पालन क्षेत्र है उसमें सस्टेनेबल डेवलपमेंट के माध्यम से ब्लू रेवोल्यूशन लेके आना, नीली क्रांति लेके आना, इसी उद्देश्य के साथ ये स्कीम 2020 में शुरू की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Tata Trust has launched India's first state of the art small animal hospital in which city?
टाटा ट्रस्ट ने भारत का जो पहला अत्याधुनिक लघु पशु अस्पताल है किस शहर में लॉन्च किया है? तो इस हॉस्पिटल को लॉन्च किया है कहाँ पे? मुंबई शहर में। ये जो हॉस्पिटल है इसको बनाने का, इसको शुरू करने का उद्देश्य क्या है? तो इसको उद्देश्य है कि जो पेट पेरेंट्स हैं, जो पालतू जानवर हैं, उनके जीवन को बचाना और जो भी उनके पेट पेरेंट्स के देखिए मतलब जो भी पेट्स होते हैं उनके लाइफ को सेव करना और पेट जो भी पेट्स हैं उनके जो ऑनर होते हैं जिनको माता पिता कहेंगे या फिर वेटनरीज जो पशु चिकित्सक है उनके बीच का जो बॉन्ड है, जो संबंध है उसको मजबूत करने के लिए, उसको स्ट्रेंथन करने के लिए इस हॉस्पिटल को देखिए शुरू किया गया है मुंबई शहर में। तो ये मुंबई में महालक्ष्मी जगह है, वहाँ पे लोकेटेड है। फिफ्थ फाइव फ्लोर का ये पूरा हॉस्पिटल है जिसमें 200 बेड्स की जो है वो फैसिलिटीज़ है। पूरी सर्विस यहाँ पे बहुत अच्छी फैसिलिटीज़ जो है प्रोवाइड की गई है। अब फर्स्ट इन इंडिया से रिलेटेड मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ रिवाइज़ करा देती हूँ ताकि और थोड़ी सी न्यूज़ देखिए हमारी अच्छे से रिवाइज़ हो जाएंगी। तो इंडिया की पहली पॉट टैक्सी सर्विस कहाँ शुरू हुई? उत्तर प्रदेश में। International multi modal logistic park खोला गया असम के जोगी घोपा में। बच्चों के लिए डिजिटल हेल्थ कार्ड को सबसे पहले शुरू किया था उत्तर प्रदेश सरकार ने। जल बजट अपनाने वाला पहला स्टेट कौन सा था? केरल। इंडिया की पहली अंडर वाटर रोड टनल कहाँ पे बनाई गई? मुंबई में। और इंडिया की पहली ग्रीन एविएशन फ्यूल प्रोडक्शन कहाँ पे लगाया गया इसे? हरियाणा के पानीपत में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Sebastian Pinera who recently died in a helicopter crash was the former president of which country? तो सेबेस्टियन पिनेरा जो है इनकी अभी देखिए हाल ही में हेलीकॉप्टर दुर्घटना में मृत्यु हो गई। ये किस देश के पूर्व राष्ट्रपति थे? तो फ्रेंड्स ये थे चिले देश के पूर्व राष्ट्रपति और ये चिली कंट्री के दो बार प्रेसिडेंट बने 2010 से 2014 तक और उसके बाद दोबारा बने 2018 से 2022। तो दो बार रहे थे ये चिली कंट्री के प्रेसिडेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, tech giant Google has signed an MOU with which state government to provide artificial intelligence led solutions across key sectors in the state. So Google देखिए अभी गूगल ने एआई आधारित समाधान प्रदान करने के लिए किस राज्य सरकार के साथ में जो है एक समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो गूगल ने पार्टनरशिप की है किसके साथ मिलकर? महाराष्ट्र गवर्नमेंट। सो इस कोलैबोरेशन के रूप में गूगल जो है ना ये एग्रीकल्चर कुछ सेक्टर्स की बात कर रहे हैं जैसे कि agriculture, health care, sustainability, education, startup, इन सभी क्षेत्र में सॉल्यूशंस देने के लिए यानी समाधान देने के लिए अपनी जो एआई कैपेबिलिटीज़ हैं उसको देखिए उसका लाभ उठाएगा यानी उसको यूज़ करेगा इन सभी फील्ड में गूगल।
महाराष्ट्र की बात करते हैं तो आप देख सकते हैं लोकेटेड इसकी लोकेशन देखिए मैप में। महाराष्ट्र की फॉर्मेशन हुई थी फर्स्ट मई 1960 को। कैपिटल है यहाँ की मुंबई, गवर्नर है रमेश बैस, चीफ मिनिस्टर है यहाँ के एकनाथ शिंदे। यहाँ के नेशनल पार्क्स हैं चंदोली नेशनल पार्क, नेगांव, संजय गांधी और Tadoba national park. Maharashtra state ने देखिए अभी इंट्रोड्यूस किया था चीफ मिनिस्टर वायोश्री योजना को। इसके अलावा महाराष्ट्र सरकार ने लेक लड़की स्कीम शुरू करी थी। नेक्स्ट देखेंगे महाराष्ट्र सरकार ने भगवान बिरसा मुंडा रोड स्कीम शुरू करी। महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने ही मेरी माटी मेरा देश कैंपेन जो है इसे लॉन्च किया था। फ्रेंड्स, महाराष्ट्र सरकार ने एक पोर्टल शुरू किया था, इस पोर्टल को नाम दिया था शासन आपलिया दारी पोर्टल। महाराष्ट्र सरकार ने अहमदनगर जो है उसका नाम चेंज करके अहिल्याबाई होलकर जी के नाम पर रखा। महाराष्ट्र पहला स्टेट बना था जिसने गुड गवर्नेंस रेगुलेशन को अप्रूवल दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the Uttar Pradesh government will set up the country's first conservation centre for Gangatiri cows in which city. Uttar Pradesh सरकार जो है किस शहर में गंगातीरी गांव के लिए देश का पहला संरक्षण केंद्र स्थापित करेगी? कौन से शहर में करेगी? Answer is Varanasi. तो यूपी सरकार वाराणसी में इस कंजर्वेशन सेंटर को जो है सेटअप करेगी, जो कि देश का पहला जो है संरक्षण केंद्र होगा गंगातीरी काउस के लिए। ये जो काउस की ब्रीड है ना, ये ओरिजिनेट कहाँ से होती है? अलोंग दी गंगा बैंक्स, यानी गंगा नदी के तट से। स्टेट गवर्नमेंट जो है इसमें केंद्र सरकार की मदद से ही इस पूरे सेंटर को देखिए स्टेबलाइज करेगी, जिसमें वाराणसी में जो ये ब्रीड है इसके प्रोपगेशन यानी जो आनुवांशिक सुधार है और इसके प्रसार के लिए ही इस केंद्र को स्थापित किया जाएगा। तो कौन सी गवर्नमेंट इसको करेगी? यूपी सरकार। फ्रेंड्स, बात करें उत्तर प्रदेश से रिलेटेड कुछ और इम्पॉर्टेंट न्यूज़ की, तो देखिए कंट्री की पहली जो एआई सिटी है ये उत्तर प्रदेश के लखनऊ में स्टेबलाइज किया जाएगा। इसके अलावा यूपी सरकार ने शुरू किया था every right for every child campaign को। उत्तर प्रदेश सरकार ने कंडक्ट किया था अपने यहाँ पे काउ सेंसस यानी गाय जनगणना को। यूपी सरकार ने ऑर्गेनाइज किया था तीन दिन का श्री अन्न महोत्सव। यूपी सरकार ने जो डॉल्फिन है उसे अपना स्टेट एक्वेटिक एनिमल डिक्लेयर किया। इसके अलावा यूपी सरकार ने गिफ्ट डीड स्कीम शुरू करी थी ताकि प्रॉपर्टी से रिलेटेड जो इश्यूज़ हैं वो ख़त्म हो सकें।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पापनाशम बीच जो कि अभी हाल ही में न्यूज़ में देखा गया था, is located in which state? तो पापनाशम जो समुद्र तट है ये किस राज्य में स्थित है? तो ये समुद्र तट फ्रेंड्स कौन से स्टेट में है? Answer is Kerala state. अब ये न्यूज़ में क्यों रहा था देखिए, तो न्यूज़ में इसलिए रहा था क्योंकि जो वर्ल्ड के टॉप हंड्रेड बीचेस हैं तो उसमें देखिए इसने इस बीच ने जो कि है पापनाशम बीच, इसने सिक्योर करी है एक प्लेस, तो इसलिए ये जो है वो न्यूज़ में रहा था। तो ये याद रखेंगे कौन से स्टेट में लोकेटेड है, केरल स्टेट में। केरल की बात करते हैं, फॉर्मेशन हुई थी फर्स्ट ऑफ नवंबर 1956 को। सीएम है पिनरई विजयन, गवर्नर है आरिफ मोहम्मद खान। लोकसभा की सीटें हैं ट्वेंटी, राज्यसभा की सीटें हैं नाइन। यहाँ के इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क्स में है देखिए Anamudi Shola national park, Eravikulam national park, Mathikettan Shola national park, Pambadum Shola, Periyar national park और साइलेंट वैली नेशनल पार्क। और फ्रेंड्स बात करें केरल से कुछ और इम्पोर्टेंट न्यूज़ की, तो फ्रेंड्स केरल सरकार ने ना अभी एक ऑपरेशन शुरू किया था जिसे नाम दिया था ऑपरेशन अमृत, ताकि स्टेट में जो एंटीबायोटिक एब्यूज़ है उसे कंट्रोल किया जा सके। इसके अलावा फ्रेंड्स केरल ने जो है एक रिवॉर्ड सिस्टम शुरू किया था for reporting illegal waste roads. Kerala ने खुद को ही इंडिया का पहला टोटल ई गवर्नड स्टेट जो है घोषित किया। केरल सरकार ने one panchayat one playground project को अपने यहाँ पे शुरू किया था। इसके अलावा फ्रेंड्स केरल केरल के जो चीफ मिनिस्टर हैं पिनरई विजयन, उन्होंने स्टेट बायोडाइवर्सिटी कांग्रेस के दूसरे एडिशन को इनॉग्रेट किया। नेक्स्ट याद रखेंगे फ्रेंड्स, केरल चीफ मिनिस्टर ने इंडियन लाइब्रेरी कांग्रेस को इनॉग्रेट किया था केरल के कन्नौर शहर में। यहाँ पे प्रोजेक्ट वनीकरण को शुरू किया गया था। इंडिया का पहला कार्बन न्यूट्रल फार्म ये इनॉग्रेट हुआ था केरल स्टेट में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है friends, Ravi Kumar Jha has been appointed as a MD and CEO which of the following company. तो रवि कुमार झा जो हैं देखिए ये भी हाल ही में एलआईसी म्यूचुअल फंड के अपॉइंट हुए हैं एमडी और सीईओ यानी मैनेजिंग डायरेक्टर और चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर पद पे। कुछ और अपॉइंटमेंट्स की बात करते हैं तो एनपीसीआई के अभी नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन बने अजय कुमार चौधरी। टाटा एआई एक लाइफ इंश्योरेंस के एमडी सीईओ बने Venkatachalam H. AU small finance bank के नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन बने हैं H R Khan. Bank of Baroda के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बने संजय विनायक मुदलियार।
Next question, India was declared joint winners of S A F F women's under 19 championship with which country? देखिए अभी एस ए एफ एफ जो अंडर 19 चैम्पियनशिप हुई वुमेंस की, इसमें इंडिया के साथ में कौन रहा जॉइंट विनर? तो इंडिया के साथ में बांग्लादेश जो है इसमें रहा था जॉइंट विनर। तो इंडिया और बांग्लादेश दोनों ही विनर रही S A F F women's under 19 championship की। तो फ्रेंड्स यहाँ हमारे current affairs के क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए हैं। चलिए बात कर लेते हैं Static GK के क्वेश्चंस की। तो पहला क्वेश्चन देखिए, Who was elected the president of Indian National Congress in the Surat session 1907, famous for Surat split? सूरत विभाजन के लिए फेमस जो सूरत अधिवेशन था 1907, तो उसमें भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष किसे चुना गया? तो सूरत सेशन में जो अध्यक्ष बने उनका नाम है doctor Ras Bihari Ghosh. Next question, who among the which among the following treaty left Raghunath Rao retire on pension? किस संधि के अनुसार रघुनाथ राव को पेंशन पर सेवानिवृत्त कर दिया गया? तो ट्रीटी कौन सी थी? तो राइट आंसर है treaty of Salbai. Treaty of Salbai कब साइन हुई थी? तो ये साइन हुई थी सेवनटीन्थ ऑफ मई 1782 को। किस किस के बीच में हुई थी ये साइन? तो ये हुई थी मराठा एम्पायर और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच ये ट्रीटी साइन हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who among the following leaders led the revolt of 1857 in Bihar? किस नेता ने बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किया? तो कहाँ बात हो रही है बिहार की, तो बिहार में किसने किया था? कुंवर सिंह ने। तो कुंवर सिंह को लायन ऑफ बिहार के नाम से भी जाना जाता था, ध्यान रखेंगे। और बिहार से इन्होंने रिवॉल्ट ऑफ 1857 का नेतृत्व किया। Next, who launched All India Home Rule League in September 1916? सितंबर 1916 में अखिल भारतीय होम रूल लीग की शुरुआत किसने की? तो ये शुरुआत किसने की थी? एनी बेसेंट ने। तो एनी बेसेंट ने कब शुरू किया था ये भी याद रखेंगे, 1916 में। Next question, which of the following viceroy of India was also known as the saviour of India and organiser of victory? Bharat के किस वायसराय को भारत का रक्षक और विजय का आयोजक भी कहा जाता था? तो किस वायसराय को कहा जाता था? लॉर्ड लॉरेंस को। ठीक है, लॉर्ड लॉरेंस जो है ये अपॉइंट हुए थे वायसराय कौन से ईयर में? सिक्सटी, 1864 में। तो फ्रेंड्स यहाँ हमारे सारे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो गए हैं कंप्लीट। अब बात कर लेते हैं लास्ट वीडियो के रिवीजन क्वेश्चंस की। तो देख लेते हैं क्वेश्चंस को। पहला क्वेश्चन देखिए, ओलाज बेक्टेनोव ये किस देश के नए प्राइम मिनिस्टर इलेक्ट हुए हैं? तो फ्रेंड्स ये बने हैं कजाकिस्तान के नए प्रधानमंत्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in February 2024 which country approved a visa free policy for Indian citizens for maximum stay of 15 days? तो करेक्ट आंसर है फ्रेंड्स यहाँ पे ईरान देश ने। अगला क्वेश्चन, इंडियन गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है कि वो म्यांमार का जो भी देखिए जितना भी बॉर्डर लगता है उस पर बिल्ड करेगा एक फेंस को, यानी बॉर्डर को क्लोज करेगा। तो म्यांमार के साथ में कितना बॉर्डर लगता है भारत का? 1643 किलोमीटर का। Which country have been declared the guest of honour at the 2024 World Government Summit, और ये समिट कहाँ पे होगा? दुबई में। तो कौन-कौन सी कंट्रीज इसमें गेस्ट ऑफ ऑनर हैं? इंडिया, तुर्की और कतर। नेक्स्ट है, किस स्टेडियम का नाम बदलकर निरंजन शाह स्टेडियम रखा गया है? तो राजकोट में जो सौराष्ट्र क्रिकेट एसोसिएशन स्टेडियम है इसका नाम बदलकर हो गया है Niranjan Shah stadium. Which state government जिसने डेवलप किया है एक पेंडेंट शेप डिवाइस और इस डिवाइस को नाम दिया है नीतीश। फार्मर्स के लिए इस डिवाइस को डेवलप किया है Bihar state disaster management authority ने और इसमें आईआईटी पटना के साथ कोलैबोरेट करके इस डिवाइस को जो है डेवलप किया गया। नेक्स्ट देखिए, दिव्य कला मेला कौन से स्टेट में ऑर्गेनाइज किया गया? तो ये ऑर्गेनाइज हुआ है त्रिपुरा स्टेट में। नेक्स्ट है, किस बैंक ने लॉन्च किया है four S M E credit card और ये क्रेडिट कार्ड लॉन्च किए गए हैं एंटरप्रेन्योर्स और फ्रीलांसर्स के लिए। इन्हें लॉन्च किया है H D F C bank ने। सो फ्रेंड्स, कंप्लीट है यहाँ पे सारे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। लास्ट वीडियो में जो हमने आपसे टेस्ट के क्वेश्चन पूछे थे उसमें देखिए हमारा पहला क्वेश्चन क्या था कि जो फेमस लिंगराज टेम्पल है ये कहाँ पे सिचुएटेड है? तो लिंगराज मंदिर है भुवनेश्वर उड़ीसा में। दूसरा क्वेश्चन क्या है, ओलंपिक मेडल जीतने वाली पहली इंडियन वुमेन कौन थी? तो इंडियन वुमेन थी कर्णम मल्लेश्वरी। तो थैंक यू फ्रेंड्स, आप सभी के दोनों क्वेश्चंस के आंसर रहे हैं बिल्कुल सही। आज के हमारे कमेंट है Pradeep Das and Shikha Mohanty. So thank you both of you. अब फ्रेंड्स बारी आती है आज के टेस्ट के क्वेश्चन की। तो देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, किस कंट्री ने जीता पहला F I H men's hockey five S world cup 2024? और दूसरा क्वेश्चन है, इंडियन नेवी यानी भारतीय नौसेना के द्वारा 2024 जो देखिए पूरा ईयर है इसे क्या घोषित किया गया है? तो ये है फ्रेंड्स आज के हमारे दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जिनके आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में करके ज़रूर बताएं। और फ्रेंड्स इसी के साथ आज का Daily Current Affairs का सेशन होता है यहाँ पे कंप्लीट। फ्रेंड्स अगर आप हमारे चैनल को कुछ भी कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं अकॉर्डिंग टू यू तो आप हमें यहाँ से कंट्रीब्यूट कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को करते हैं यहाँ पे एंड। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और फ्रेंड्स हमारे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much for watching this video.